हेलो एबरीवन वेलकम टू माई चैनल आप देख रहे हैं इलम्प की रेशिपी और मैं हूनी लम्प तो आज आपके साथ मैं ये गूड की मीठी चटनी या अचार आप इसे जो बोल लीजे ये सेयर करने वाले हूं ये जटपट सा बन जाने वाली रेशिपी है और बहुत ट चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे चोटी सी जो घंटी है उसको हिट किजेगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर किजेगा आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए प्लीज लाइक कर दिजेगा और यी बिल्कुल फ्री है चैनल को स लिए और इसके चिल के उतार लिए है अब इसको हम कटकस कर लेंगे यानि घीष लेंगे इसे अगर आपको घीष नहीं आप इसे कटकस नहीं करना चाहती है तो चोटी चोटे पीसे करके बिल्कुल ड्राय सा मेक्सी में ब्लेंड भी कर सकती है बड़ करने से इसका जो यह की चाहते हैं रेंगे रेंगे चैनल को घीष और इसे करना है इसके लिए कुछ मशले करेंगे इसके लिए कुछ मसाले त्यार करेंगे मसाले तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है 1 टीश्पून जीरा, 1 टीश्पून सौफ और यहाँ पर लेंगे 1 टीश्पून मेथी दाना और 1 टीश्पून अजवाईन इन चारों को बिल्कुल हलका सा रोष्ट कर लेना है हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है बस इन से थोड़ी सी खुस्बू अच्छी आने लगे तब तक हमें इन थोड़ा सा रोष्ट कर लेना है बहुत ज़्यादा आप ध्यान रखे कि रोष्ट न करें नहीं हुआ पकडाई हमारी हे थोड़ी नियंके पूर्ट करने के बाद कड़ूर में डाल लेंगे। जो मीठा बहुत ज्यादा खाते होंगे थोड़ा सा गुराट एड़ कर सकती हैं यहां गुड के जगह पे जो चीनी खाना चाहते हैं चीनी बिल्कुल बराबर मात्रा में आप यहां पर एड़ कर सकती हैं प्रोसेस सेम रहेगा सभी का तो यह देखें इनको अब लो फ्लेम कर करके और इसे कवर कर लेंगे यहां पे देखें मुझे घूड छोड़ा सा कम लग रहा था इसमें ने फुछ सा और मात्रा में अब इसमें हम थूड़ा सामसाले आट करेंगे है科ी यह देख रहे हआप कि थोड़ा सा गार्वाह स्टार्टिंग में जब यह आधा पक जा तो इसमें थोड़े से मसाले एड़ करेंगे जैसे कि रेट चिली पॉडर रेट चिली पॉडर आप अपने टेस्ट के नुसार कमिया जादा कर सकते हैं यहां पर मैंने वन टीश्पून रेट चिली पॉडर लिया और इसमें मैं डाल हमने रोष्ट किये हैं उसे हम इसको लाश्ट में बिल्कुल लाइट करेंगे तो यह देखे मैं मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है अब इसको हम कवर करके फिर से पकाएंगे जब तक कि यह जो हमारा अचार है चैया चटनी है बिल्कुल ठीक नहोजा तब तक हम इस आओ से इसी तरह चलाते रहेंगा कम यह ज़्यादा ग्यास का फ्रेंब हाप कर के पका सकते हैं इस से क्यूंकि हाइ की अगर आप यह जो हम अचार जो है थोड़ा सा थीकने जाह गें और प्रहट करने के बाद बागी जो मसाले थोड़ा आड करेंगे यह मैं इसमें एक से दो पिंच हिंग करूंगी लिए पहुत जरूरी है इस तरह मैंने 2 Tail Spoon एट किया है और छाँ से अगर आप लिएट करेंगे और इसको तरह मिक्स कर लीएगे और इसको फिर से मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा हम एड करेंगे बलैक सॉल्ट यानी क कि काला नमक काला नमक का फ्लिवर इससे बहुत ही अच्छा आता है इसलिए इसको जरूर एड़ करें उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा इसका फ्लिवर और चेट पुटर बनाने के लिए इसमें आड़ करेंगे चाट मसाला चाट मसाला वैसे ऑप्सनल है अगर आप नहीं चाहे तो नहीं भी आड़ कर सकती हैं बट अगर आप आड़ कर दे तो इसका टिस्ट जो है फ्लिवर और भी ज़्यादा ऑश्म हो जाता है अब यह देखे हम अचार को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे यह हमारा अचार लगभग बनके बिल्कुल तयार है हमें मसाले सारे पके हुए पहले से ही है तो हमें मसाले डालके अब इसे नहीं पकाना है इस तरह हम थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद अब किस इस भी कंटीनर में इसे डाल के फ्रीज मेरा के इसे 10-15 दिन तक रख सकती है महीना दिन तक भी आप इसे रख सकती है तो यह देखे थोड़ा सा इसमें मैं आड करूंगी चिली फ्लैक्स के उपर से चिली फ्लैक्स का फ्लेवर और लुक दोनों बहुत यह चाहता है यह भी ब चट्नी बनके बिल्कुल तयार है अब इसे हम क्यास से नीचे उठालेंगे और इसको किसी भी कंटीनर में आप डाल के रख लेजे ताकि आपका बिल्कुल से रही है यह दिखे इसका टेक्चर कितना अच्छा है अचार का कलर भी बहुत अच्छा है इसमें मैंने टर्मरीक टर्मरीक डाल ही मैंने इसे बनाया टर्मरीक अब डाल सकती है अभी मैं इसको आपको दिखाते हूं यह देखे कितना टेस्टी लग रहा है देखने में कितना ओशम लग रहा और यह खाने में भी बहुत टेस्टी है यह चोटे बड़े बच्चे सभी को बहुत पसंद आती क्योंकि यह जो स्वीटनेस होती है हमारे इस अचार में वह बहुत ही अची होती है तो चलिए आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज कॉमेंट करके बताएगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर किजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ झाल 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 झाल